जहां परीक्षा से पहले उत्तर का पता चल जाए उसे उत्तर प्रदेश कहते हैं। आखिर इस बात में कितनी है सच्चाई? माफिया और गुंडों को मिट्टी में मिला देने का दावा करने वाली सरकार के नाक के नीचे से कैसे होता है पेपर लीक? आखिर क्यों मौन है सरकार? युवाओं और बेरोजगारों की सरकार होने का दावा करने वाली सरकारें आखिर क्यों होने देती हैं बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़? देश में बेरोजगारी अपने चरम पर है और आजादी के बाद से आज तक एक बात जो नेताओं के जुबान से नहीं बदली वो यही है कि ये सरकार युवाओं और गरीबों के लिए है। साल दर साल नेताओं व अफसरशाहों की चमक बढ़ती चली गई, लेकिन नहीं बदली तो उनकी हालत जिनके नाम पर नेताओं ने सरकार बनाने का दावा किया था। तो आप भी बताइए कि हाशिए पर है कौन? क्योंकि अभी जिस तरह से उत्तर प्रदेश में एक के बाद एक यानी समीक्षा अधिकारी व उसके तुरंत बाद यूपी पुलिस परीक्षा का पेपर लीक हुआ और अभी तक जांच समिति बैठाने से अधिक कोई ठोस कार्यवाही हुई नहीं। ऐसे में सरकार जहां रोज नए नए शिलान्यास व योजनाओं के नाम पर अपनी पीठ थपथपा रही है, तो वहीं दूसरी ओर विपक्ष चुनाव के मद्देनजर साठगांठ करने में व्यस्त है। तो आप ही बताइए कि हाशिए पर है कौन? सरकार जानती है कि जितने बेरोजगार हैं उतनी नौकरियां है नहीं, और जो है भी उन्हें या तो प्राइवेट करके भारी मुनाफा कमाना है या तो वैकेंसी तब निकालनी है जब चुनाव नजदीक हो, वो भी सिर्फ वैकेंसी निकालनी है, नियुक्तियां। तो इससे फायदा है किसे? पहला सरकार को और दूसरा देश में कैंसर की तरह फैल रहे अरबों खरबों की कोचिंग संस्थाओं के बाजार को। तो आप ही बताइए कि हाशिए पर है कौन? यदि कोई युवा पुलिस, शिक्षा विभाग या रेलवे की तैयारियों में अपना जीवन दांव पर लगाकर बैठा है और सरकार वर्षों तक वैकेंसी निकालती ही नहीं है, तो आप ही बताइए कि हाशिए पर है कौन? सोचिए कि यदि चुनाव, विपक्ष या अति आवश्यकता के दबाव में कोई वैकेंसी आ भी जाती है तो सरकार आवेदन शुल्क बैंक डी डी के नाम पर कमाती है, फिर अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र तक जाता है तो सरकार यातायात से भी कमाती है, लेकिन अभ्यर्थी कमाए इसकी नौबत ही नहीं आती, क्योंकि इससे पहले पेपर या लीक हो जाता है या किसी अनियमितता के चलते मामला कोर्ट में चला जाता है। ऐसे में भला एक निम्न या मध्यम वर्गीय युवा कितने वर्षों तक परिवार या समाज का आर्थिक दबाव झेल सकता है? तो आप ही बताइए कि इस पूरे चक्रव्यूह में हाशिए पर है कौन? और सरकार, चाहे राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार, अपनी जिन जिन योजनाओं के तहत बैंक लोन लेकर रोजगार शुरू करने का दावा करते नहीं थकती, उसकी हकीकत यह है कि एक आम युवा से सरकारी बैंक का मैनेजर सीधे मुंह बात तक नहीं करता। और सरकारें जिन रोजगार मेलों में रोजगार बांटने का महान झूठ फैलाती हैं, उसकी सच्चाई ये है कि उसमें पांच से छह हजार नौकरियों के सिर्फ अपॉइंटमेंट लेटर बांटे जाते हैं, जिसमें अधिकतर युवा जाते ही नहीं, क्योंकि वहां वेतन कम और शोषण अधिक होता है। तो आप ही बताइए कि जिन कार्यों को लेकर सरकारें खुद को मसीहा मानकर बैठी हैं, उसमें हाशिए पर है कौन? चूंकि सरकार युवाओं की है तो ये भी जान लीजिए कि दो हज़ार चौदह से बाईस तक सिर्फ केंद्रीय सरकारी नौकरियों के लिए बाईस करोड़ लोगों ने आवेदन किया। मार्च दो हज़ार बाईस तक सरकारी विभागों में नौ लाख चौसठ हजार तीन सौ उनसठ पद खाली थे। मार्च दो हज़ार तेईस तक कक्षा एक से आठ तक के शिक्षकों की सात लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ पैंसठ पोस्ट खाली थी। जुलाई दो हज़ार तेईस तक रेलवे में दो लाख पचास हजार नौ सौ पैंसठ पद खाली थे। जनवरी दो हज़ार तेईस तक सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स में चौरासी हजार आठ सौ छाछठ पोस्ट खाली थे। तो आप सोच रहे होंगे कि इतने पद खाली हैं तो सरकार का काम कैसे चलता है? तो घबराइए मत, सरकार ने इसका भी उपाय निकाल रखा है और वो है संविदा। संविदा पर वर्षों काम करिए और फिर दर दर की ठोकरें खाइए, क्योंकि परमानेंट होने की उम्मीद सपने में भी मत सोचिए। तो आप ही बताइए कि युवाओं की सरकार में हाशिए पर कौन है? यदि सरकारी नौकरी के प्रति युवाओं के रुझान को देखें तो कुछ बातें आसानी से समझी जा सकती हैं। जैसे युवा जिस सुरक्षा, वेतन व सामाजिक सुरक्षा की कल्पना करते हैं वो सरकारी नौकरियों के अलावा कहीं है नहीं, क्योंकि भारत का प्राइवेट सेक्टर मनमानी व शोषण का प्रतीक बन गया है। तो क्या सरकार लेबर रिफॉर्म्स लाकर ऐसे नियम नहीं बना सकती जिसमें युवाओं को प्राइवेट कंपनियों में उचित वेतन, सुरक्षा व अनुकूल परिस्थितियां उत्पन्न हो सके? विचार करिएगा, क्योंकि सरकार व प्राइवेट कंपनियों का आपसी गठजोड़ इतना मजबूत है कि दोनों एक दूसरे के सहारे बढ़ते चले जा रहे हैं। तो आप ही बताइए कि हाशिए पर है कौन? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।